हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग वेलकम टू नर्सिंग अरेना मैसल श्यूम सर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल नर्सिंग अरेना पर तो चलिए आज का अपना टोपिक जो है क्लेफ्ट लिप्ट एंड क्लेफ्ट पैलेट है हमने की कि देफिनेशन की अगर हम बात करें तो थो चैनल देफिनेशन हैं उससे और और नहीं हो चाहता है इस कन्डीशन को क्या कहते हैं लेफ्ट लिपक है इसके बाद में अगर हम बात करें तो it is usually unilateral on the left side यह कह रहा है कि usually usually होता कैसा है left side होता है on the unilateral होता है on the left side more common in boys as compared to girls girls के compare के अगर हम बात करें तो boys के अंदर यह क्या होता है सबसे ज़्यादा common देखने को मिलता है ठीक है इसके बाद में अगर हम बात करें कि types of cleft lip की cleft lip के types कितने types के होते हैं तो cleft lip normally कितने types के होते हैं चार types के होते हैं जिनका मैंने यहां description दे रखा है आपके सामने देखिए first is unilateral second one is bilateral third one is incomplete and fourth one is complete complete cleft lip तो देखिए unilateral में क्या होता है below the center of one of the nostrils जो अपने nostril होता है मतलब एक nostril है उसके बिल्कुल center के below जो अपना cleft lip देखने को मिलता है वह कौन सा होता है unilateral होता है वह कौन सा होता है unilateral तो below the center of below the center of one of the nostril ठीक है that's known as unilateral cleft lip अगर second one की अगर हम बात करें तो second one होता है bilateral second one क्या होता है bilateral तो bilateral में देखिए below both nostrils जो अपने दोनों nostril होता है left and right उन दोनों की बीच में अगर देखने को मिलता है cleft lip तो उस condition को वह कौन सा types हो जाएगा bilateral cleft lip like bilateral cleft lip ठीक है इसके बाद में third जो point है incomplete incomplete cleft lip मतलब देखिए incomplete देखिए नाम से ही पता चल रहा incomplete मतलब प्रोपर तरीके से नहीं है ठीक है इन नोच ओन वर्मिलियोन बोर्डर ओफ लिप जो लिप का वर्मिलियोन बोर्डर होता है वहां पर देखने को मिल दा और वहां पर क्या होते है एक नोच बन जाती है वहां क कह सकते हैं अदरीके से मार्जिन क्या बोल सकते हैं मार्जिन मतलब बिलुकुल मार्जिन पर टीक जो किनारा जोड़ा वोता है complete क्लेफट लिप complete मतलब की complete involve होगा ठीक है notch up to मतलब notch कहां तक involve होगी यहां पर तो देखिए incomplete में तो किवल एक notch formation हो रही थी वर्मेलियों बोर्डर बर ठीक है लेकिन complete में क्या हो रहा है notch कहां तक जा रही है अप टू एलिवुलर प्रोसस एलिवुलर प्रोसस अब यहां पर कि बात आती है कि अलिवुलर प्रोसस का मतलब क्या होता है अब देखिए अलिवुलर प्रोसस का मतलब क्या होता है ठीक है अलिवुलर प्रोसस एलिवुलर प्रोसस टीक है अलिवुलर प्रोसस जो होता है अपने दो टाइप की होता है अलिवुलर प्रोसस कितने टाइप्स को होता क्या है और फ्रोसेस होता है अश्य को क्या और फ्रोसेस देट कंतेंड णॉस्य मतलत थिक पार्ट जो कई अभवाला फ्रोसेस आप आगजिला इन थो पार्ट उफ दा माउथ मतलब के टो पार्ट में होता है जो उसको क्या Bolet प्रोसइस ओफ मैग्जीला ठीक है मियुटब। तुना होगा एक मेकजिला पार्ट होता है एक तो कुनसा पार्ट होता है मेकजिला होता है ठीक है एंड दूसरा क्यों होता है मेंडिवल होता है दूसरा कुनसा होता है मेंडिवल तो मेकजिला एक तो मेकजिला पार्ट होता है दूसरा किस पर होता है मेंडिवल पार्ट पर ह होता है cleft palate देखिए इसकी definition के अगर हम बात कर ले तो failure to fusion of bonnie failure to fusion of bonnie या फिर hard tissue जिनको बोलते हैं hard tissue of palate heart tissue of palate during embryonic development देखिए यह कह रहा है कि embryonic development के दोरान जब क्या होता है hard tissue जो होते हैं palate के अगर उनका fusion ना हो तो उसको क्या बोलते हैं cleft palate palate बोलते हैं अब देखिए bonnie tissue या hard tissue मतलब क्या उनसे हो गए palate के आपने सुना हो गएक तो soft palate होता है और एक एक हाड़ पालेट होता है ठीक है जो mouth के roof की formation करते हैं वो कौन करता है palate करता कौन करता कि यह बंट सीज़ीच छो होता थिक है ब آپ देखिए तो यह क्या यह इनका फूसे ना directory से नहीं हो रहा है कि इसका बोनी टीश्यों ग्रीणी स्काले क्लेफटी बोलते हैं पालेट वोलते हैं इसको क्या बोलते हैं ठीक है अब देखिए नियृत प्राइमरी पैलेट भी बोल सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ प्राइमरी पैलेट किसको बोलेंगे और सेकेंडरी पैलेट बोल रहे हैं किसको हाइड पैलेट को बोल रहा है तो नो क्या होता है कि जो सेकेंडरी पैलेट या फिर सेखेंडरी पैलेट का प्रायमरी पैलेट से क्या नहीं हो पाता तो करẹंदेशन क्या देखने होता है जब कि क्लेफ्ट लिप किसमें को मन था गल्स के अंदर को मनली देखने को मिल रहा था अपने को ठीक है तो कोज़ेश कौन-कौन से होते हैं है एक्सपोजर टूरीडियेशन ओफ प्रेगनेंट मदर जो प्रेगनेंट मनदर होती है वह क्या जाए रेडियेशन की एक् इसके जो क्लेफ्ट लिप या क्लेफ्ट प्लेट फॉर्मेशन करने के लिए रेस्पोंसिबल होते हैं है एक्सपोजर टूरीशन ओफ प्रेगनेंट मादर थार्ड वन इस क्रोमोजमल अबनॉर्मलटी एंड फोर्थ वन इस स्ट्रेटोजेनिक ड्रक्स ठीक है यह हमने बात करें कि इंटर्वेंशन क्या प्रवाइड करेंगे क्या इंटर्वेंशन क्या प्रवाइड करेंगे तो देखिए असेस दस सकिंग स्वाल्विंग एंड ब्रीफिंग डिफिकल्टीज अगर बच्चे को क्या रहे है सकिंग करने में यह स्वाल्विंग करने में ठीक है ломें स्वोल्लींग करने में या फिर ब्रीफिंग को रही है यह हम डॉक्टर को कॉल करेंगा तीक है इसके बाद में १ान करने कि सेकंड इस पेशियल फीडर अब देखिए यह क्या बोल रहा है थाड़ पॉइंट के अंदर यह बोल रहा है कि इसमें क्या होता है बच्चा जो होता है वो क्या नहीं कर पाता है वेक्यूम क्रिएट नहीं कर पाता है तो अपने को क्या आते हैं फीडिंग टेक्निक जो है वो करेंगे ठीक है तो यह टेकनिक जड़ुएम कराने की उनको क्या करेंगे ठीक है जो वीट है ळेलीstar करेंगे कि ज्यादा हो रहा है कंप हो रहा है उनको students करेंगे अगर 4th point के गरह हम बात करें तो small feeding to beby, baby को क्या करेंगे, small feeding provide करेंगे, small feeding जो baby को provide करेंगे, recurrent burping baby, baby को मतलब जब baby feeding कर रहा होगा, burping का मतलब क्या है, burping का मतलब यहाँ पे है, कि जो baby feed कर रहा है जब baby क्या कर रहा है feed कर रहा है तो baby की जो patrons and तो बार बार जब भी फेडिंग करेगा बेवी उसको बार बार पीट किया करेंगे ठब तो हमें क्या करना पड़ेगा जो question होता है nursing intervention में कभी-कभी पूछी लिया जाता है very very important है कि cleft lip या cleft palate की condition में bad side हमें क्या equipment रखना पड़ता है क्या necessary होता है तो उसमें क्या जाएगा अपना suction equipment जो जरूरी होता है क्योंकि कभी भी किसी भी time क्या होती है suctioning की जरूरत पड़ सकती है बेबी को surgical management हम क्या क्या प्रवाइड कर सकते हैं तो देखिए surgical management में सबसे पहले बात करें अगर cleft lip वाले patient के लिए बात करें जिस बेबी में cleft lip की condition present है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं उसकी लिए करते हैं अब टू वन टू थ्री मन्त मलब ये duration जो है अपने को बहुत important है याद रखना हमें कभी भी question के अंदर क्या आता है यो पूछ लिया जाता है कि किलोप्लास्टी है वह किसली perform की जाती है और इसका duration कब होता है कब उसे कब perform करते हैं तो इसका main duration क्यां के लिए लिए क्लेफ क्लिब के लिए आपको दोनों के लिए ध्यान रखना है क्योंकि मिलते जूलते हैं तो काफी बार क्या आता है कुन से सर्जatorio कर रहे थे और किस डूर स्विशन में कर रहे थे यह कब रहे थे तो यह अपने को ध्यान रखना है ठीक है तो अपने सर्चृater क्लैफ डीकल्रोफ टीम्त करते हैं आप टो वन टो घ्लकस करेंगे अप टो फ्री मन्ट करें हैं इसके बाद में अगर हम बात करें किसकी बात करें कि क्लेफ्ट पैलेट के लिए इस्टेफाइलोरफी क्या करते हैं इस्टेफाइलोरफी या पेलेटोप्लास्टी करते हैं या फिर क्या करते हैं पैलेटोप्लास्टी या फिर इस्टेफाइलोरफी यह करते हैं क्लेफ्ट पैलेट वाले पर्फॉर्म करने हैं तो उसके लिए हम पर्फॉर्म करेंगे 8-12 मन्त के अंदर कब पर्फॉर्म करेंगे 8-12 मन्त में पर्फॉर्म करेंगे और टोडलर में हम पर्फॉर्म करते हैं 12-18 मन्त में कब पर्फॉर्म करते हैं 12-18 मन्त में हम क्या पर्फॉर्म करते हैं इसका time duration कब होता है तो इसका देखिए time duration जो है 12 to 18 month है ठीक है ये toddler में है कब है toddler अब देखिए खोशन यहां पे पूट अप होता है कि sir infant कब बोलेंगे बच्चे को हम toddler कब बोलेंगे तो infant देखिए मैं dear infant हम बोलते हैं कब बोलते हैं infant infant बोलते हैं one month to one year के baby को क्या बोलेंगे अपन infant बोलते हैं क्या बोलते हैं infant कब बोलेंगे one month से लेकर के one year के बच्चे को क्या बोलते हैं infant बोलते हैं और toddler कब बोलते हैं अपन one two three year के baby को क्या बोलते हैं टोडलर बोलते हैं ठीक है अब आप से यह भी condition पूछ ले जाती है कि स्टेफैलोरफी कब परफॉर्म करते ह है टोलर में perform करते हैं या पेडरं बेबी में कप कब perform करते हैं यह question put up या फिर आपसे month में भी पूछ लेता है year में भी पूछ लेगा अगर आप से यहां पर question यह year के अंदर पूछता है तो आपको कितना लिखना है यह लिखना है बेसके से cleft lip वाला बच्चा हो या फिर cleft palate वाला बच्चा हो अब देखिए इसके अंदर preoperative management क्या क्या परफॉर्म कर सकते हैं सबसे पहले आता है maintain respiration को मेंटेन करना सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट चीज़े जो आती है अपने को क्लेफ लिप वाले कंडिशन में देखने को मिलती है उसके लिए हमें रैस्परेशन को मेंटेन करना बहुत जरीरी होता है ठीक है इसके अलावा प्रोवाइड सेमी अपराइड पोजिशन सेकेंड में क्या बोल रहा है सेकेंड में बोला सैड्ले ट्रव पोजिशन कब प्रोवाइड करना है सैड्ले पोजिशन आफ्टर फीडिंग अब देखें यह भी वरी इंपोर्टेंट पूश्चन पुट अप हो जाता है काफी बार कि क्लेफ्ट लिप अले कंडिशन में प कौनसी पॉजिशन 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 पॉजि ıldेननल अब देखें यह कहर है कि मौ जो मिलक है अपना है और इसको क्या करेंगे इंसाइड और पॉट करेंगे और और बाहर निकाल ड втор版 तो हमें क्या करना है मिलक को क्या करना है इंसाइड करना है and posture part of the mouth mouth का जो posture part है वहाँ पे करना है ताकि easily engulf कर सके baby कोई problem उसको create ना हो इसके बाद में fifth point जो अपना आता है educate the parents देखिए अब parents को educate करना है अपने को किसके बारे में इससाइड टेकनिक के बारे में फेशया जो बच्चे के जो पिरंट सब्सक्राइब नको अपने को क्या करना है educate करना है किसके बारे में fourth point बता रखेंगे जिसको मैंने आपको क्या कर रहा है एक term में define किया और यह जो उये का मतलब क्या है यह एंदड़ करना पढ़ेगा तीक यह मतलब क्या हो गया एंड़ार्ज निपला ze स्किंग जो सकी है उसको हिस्तुमलिट और इंड़ सेकन्ड we यह व्हेवाने से स्वॉडबिंग एनच İs לחण यह और टीक है यह 84 क्या है। ठीक है यह अपने का अपने को एससर टेक्निक के बारे में पेरेंट्स को एजुकेट करना है कि एनलार्ज दा निपल इस्टूम लिट्श किंग एस स्वॉल्विंग एंड रेस्ट प्रवाइड करें ठीक है यह हो गया अपना प्रियोपरेटी मेनेजमेंट अब देखिए पो हम पोजिशन को अवेड करेंगे जैसे मालो कल Switch में है क्या उन्सी पोजिशन परेड कर देंगे तो वह प्रॉ Eli करेंगे तो फो प्रोब्लम क्रीट करेंग अब अपने बच्चा जो है लेड़ जायेगा प्रोन पोजिशन में तो लिप जो है बैड के टाच था होंगे ठीक ह हमने तो लिप पे surgery perform करिया तो वो क्या करता है वहाँ पे problem create कर सकता है तो हमें क्या करना है position को अवेड करना है surgical side पे ठीक है यह वो गया जैसे prone position example बदा दिया उसके बाद में clean just after feeding site अब जब भी feeding करवाएंगे पेश बच्चे को तो feeding कराने के बाद में हमें क्या करना है feeding site को एकदम proper तरीके से clean करना प्रोपर तरीके से क्या करना है clean करना है क्यों करना है ताकि हम infection से क्या कर सके बच्चे को prevent कर सके infection से क्या कर सकी कर सके तो clean just after feeding side मलब feeding करवाने के just after हमें side को क्या करना है proper तरीके से clean करना है ताकि हम prevent कर सके from infection third point जो अपना आता है वो आता है antibiotic ointment use जो antibiotic ointment use है उसको क्या करेंगे अपने यूज गरेंगे ताकि backtail infection ना हो सके उसके बाद में देखिए ये तो था किसके कुछे बारे में cleft lip के बारे में पोज waves अब सैकर्ड आता है cleft पअब क焦्रेट के बारे में किसके बारे में cleft पैलेट के बारे अब देखिए clef पैलेट में क्या कर सकते हैं oral packing for three to six days oral packing for three to six days after surgical proceed दिखिए यह क्या क saja कर रहा है जो भी surgical procedure apply क्या है वो प्रोपर तरीके से हील हो सके तो 3-6 डेज तक अपने को क्या करनी है औरल पेकिंग करनी है टिक है तो भई बात आती है कि अगर हम औरल पेकिंग कर देंगे तो बच्चे को feeding कैसी कराएंगे तो उसके लिए कि हमें क्या करना पड़ता है पेरेंटंटरल नियुट्रेशन पुर्इट करेंगे कि प्रवाइड करेंगे पैरेंट्रल नियुट्रेशन में प्रफोर्म नहीं करेंगे जब surgery perform कर दी किसके अंदर cleft palate वाले condition में ध्यान रखना है हमें surgery वाले patient में job की cleft palate का है वहाँ पे अपने को क्यार नहीं करना है suction perform नहीं करना है ठीक है यह अपने main management की बात कर लिए pre-operative management and post-operative management क्या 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 देखने को मिल सकते हैं तो दीन को complication हो सकता है otitis media second respiratory tract infection third one is speech problem and fourth one आता है feeding aspiration छीक है यह चार major complication है जो देखने को मिल सकते अपने को otitis media respiratory tract infection speech problem हो सकती है ठीक है उसके बाद में feeding aspiration हो सकता है यह major major complication तो मैं डियर फ्रेंड्स ये था अपना टोपिक आल अबाउट दा क्लेफ लिप एंड क्लेफ पैलेट के बारे में जिसमें हमने बात कर ली डेफिनेशन की बात कर ली उनके कोजिस मैंने आपको बता दिये उसके बाद में अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप एक बार वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजे मैं dear friend and video को share भी कर दीजे अपने whatsapp group में या फिर जो भी group है अपने friends में share कर दीजे तक कि वो भी friends इस अप फायदा उठा सके ठीक है my dear friend thank you thank you to everyone